करें गुड़ मुड़ी तो बताइए कहां तक आखरी बात हमने कंप्लेट कर ली थी रिजनिंग में डाइरेक्शन टेस्ट में टाइप फायू ग्लॉक वाले सवाल कंप्लीट हुए थे हमारे ग्लॉक एंड डाइरेक्शन यही था हां दो सवाल बहुत है उत्तर निकालने का तरीका सीखना था हमें एक सुई में जो परिवर्दन दूसरी सुई में भी वही परिवर्दन आई है ठीक है तो टाइटल डाली अब आप लोग शडो कंसेप्ट शडो कंसेप्ट परचाई की संकल्पना शडो कंसेप्ट परचाई की संकल्पना देखो कही पर भी जो शडो बनती है मतलब जो परचाई बनती है वह केवल मतलब संलाइट की डाइरेक्शन पर डिपेंड करती है आप कहां पर खड़े हैं इससे कोई मतलब नहीं मतलब मैं यह कहना चाहरा हूँ मान लोकी सं यहां पर है तो अब आप चेहरा इधर करके खड़े इस और चेहरा करके खड़े रहो या इस और चेहरा करके खड़े रहो यह बात तरह है कि आपकी जो शेड़ो बनेगी वह सनलाइट के डायरेक्शन के ठीक अपोजिट बनेगी इसका मतलब आपका फेस डिसाइड नहीं करता शेड़ो को बलकि केवल सनलाइट डिसाइड करता है कि आपकी शेड़ो कहां बनेगी इसका मतलब कि उसकी शेड़ो वेस्ट में बनेगी और यूनिंग के समय में क्योंकि सन वेस्ट में होता है तो उसकी शेड़ो इस्ट में बनेगी नौर्थ और साउथ में शेड़ो कभी नहीं बनती उत्तर और दक्षिन में कभी परचाई नहीं बन सकता तो पहला पॉइंट लिखेंगे किसी भी व्यक्ती की परचाई केवल सुर्य की दिशापर निर्भर करती है शेड़ो अफे परसन ओनली डिपेंड किसी भी व्यक्ती की परचाई केवल सुर्य पर निर्भर करती है निर्भर करती है It means Arthaanouter, depending on the direction of sun .It means In The morning, shadow always फॉर्म टुवर्ड वेस्ट अर्थाथ सुभके समय परचाई हमेशा पश्यम की ओर बनती है कि सुभके समय परचाई हमेशा पश्यम की ओर बनती है वाइल एट टाइम आप इवनिंग जबकि शाम के समय पढ़्छाई जबकि शाम के समय पढ़्छाई हमेशा पुर्व की ओर बनती है वाइल इवनिंग शड़ो अल्वेस फॉर्म टूवर्ड इस्ट जबकि शाम के समय पढ़्छाई जबकि शाम के समय पढ़्छाई केवल पुर्व में बनती हैं पर देखना यह तब भी आपको उत्तर निकालने में मदद नहीं कर पाएगा उसका कारण यह हैं क्योंकि एग्जामिनर जो प्रश्ण पूछता है उसमें वो क्या करता है कि एक व्यक्ति की जो शडव है पर चाई जो है वो उसके राइट में बन रही है या उसके लेट में बन रही है कि तो ऐसी सिच्वेशन में में डायरेक्शन निकालनी पड़ती है तो मैं क्या मान लेता हूँ मैं सपोस कर लेता हूँ नौर्थ की तरफ होता है हमने मान लिया है अगर साउत होगा तो हम देख लेंगे उसका उल्टा तो हमने मान लिया कि व्यक्ति हमेशा नौर्थ में देख रहा है अब सोच हो कि अगर व्यक्ति नौर्थ में देख रहा है यह व्यक्ति है तो उसका जो राइट हिंड है वो इस वेस्ट में आएगा इसका मतलब यह वाग कि अगर मैं इसी बात को थोड़ा राइट और लेट हेंड के रूप में कहूँ तो मैं यह दावा कर सकता हूँ कि व्यक्ति अगर नौर्थ फेसिंग में हैं तो सुबह के समय उसकी परचाई लेट में और शाम के समय राइट में बत in the morning's shadow always form toward left कि सुबह के समय परचाई हमेशा बाई और बंती हैं in the morning's shadow always form toward left कि सुबह के समय परचाई हमेशा बाई और बंती हैं वाइल इन दे इवनिंग शड़ो ओल्वेस फॉर्म टूवर्ड राइट जबकि शाम के समय पढ़चाई हमेशा दाई और बनती हैं वाइल इन दे इवनिग शड़ो ओल्वेस फॉर्म टूवर्ड राइट जबकि शाम के समय पढ़चाई हमेशा दाई और बनती है वाइल इन दे इवनिग शड़ो ओल्वेस फॉर्म टूवर्ड राइट जबकि शाम के समय पढ़चाई हमेशा दाई और बनती हैं If person facing toward north, यदि व्यक्ति का चेहरा उत्तर की ओर हो, अब मानलो की व्यक्ति का चेहरा साउथ की ओर है, तो इसका उल्टा कर देना, अगर नौर्ट की जगद साउथ में होगा, तो ठीक उल्टी बात, अब उसको लिखने की जुर्ण ने, लेकिन यदि व्यक्ति का चेहरा वेस्ट में या इस्ट में होता है, पश्यम या पुर्व में होता है, तो या तो परच्छाई पीछे बनेगी, या सामने बनती है, लेकिन इसके अलावा परच्छाई दायबाय नहीं बनेगी, तो यह जो दाए-बाए का खेल है यह तभी होगा जब व्यक्ति या तो नौर्थ में देख रहा होगा या साउट में इस्ट और वेस्ट में जब व्यक्ति के चेहरे होते हैं तो परचाई या तो सामने बनेगी या पीछे बनेगी इसके अलावा परचाई कई और थोड़ी बन सकती है तो दो बाते आपको याद रखनी है दो बाते क्या याद रखनी है मॉर्निंग के टाइम में परचाई लेट में बननी चाहिए और इवनिंग के टाइम में परचाई राइट में बननी चाहिए अगर ऐसा हुआ तो वेक्ति नौर्थ में देख रहा हैं अगर इसका उल्टा हुआ तो वेक्ति साूथ में देख रहा है तो लिखिएगा इपलाप ड़शा एपरस्टे श्टार्ट रिडिग दिखिष्पेपर इन्ग के समय अकबार पर है एक वेक्ती सुभा के समय अकबार पढ़ रहा है इप इस शड़ो इस राइट यदि उसकी पढ़चाई उसके दाई और बन रही हो इस शड़ो इस राइट यदि उसकी पढ़चाई उसके दाई और बन रही हो देन इन विच डाइरेक्शन ही फेसे तब वह किस दिशा में देख रहा होगा तब वह किस दिशा में देख रहा होगा कि नौर्थ कि सावुथ कि एस्ट और वेस्ट मैं गलत उत्तर लगाऊंगा ताकि मुझे गंदा लाल समझ में आए कि कोन है कि कार्थिक रिया खुशी मंजू खुश्बू इने भी कलेक्टर बना है सोम्या जब कि मास्टर बोल चुका कि या तो उत्तर नौर्थ हो सकता है या साउथ इस्ट और वेस्ट में जब चेहरा होगा तो परचाई या तो सामने बद्दिय या पीछे दायवाय का तो खेली नहीं है इन लोगों को आप सभी लोग ध्यान से देखी यह वह महान लोगे जिने कलेक्टर बना है नरेश निशू शभार इभी सेंट्रल ब्यूरो अभी से एका डाम लिग दिया है और डारिक्षान डूनने पा रहे हैं नाम सीज़ी आइका सेंट्रल ब्यूरो ओप इंडिया और वो मुर्घाद में डारिक्षान नी ढून पारा हैं कि शब्द पर गोर करेंगे हमने अभी आपको बताया कि व्यक्ति की परचाही सुभध के समय लेप में बनती है और शाम के समय रॉइट में बनती है अगर उसका चेहरा नौर्थ में हो लेकिन ये कह रहा है कि सुभध के समय परचाही रॉइट में बन रही है मैंने लेका वह तो होगा नहीं मतलब यह साउथ वाला होगा तभी तो साउथ वाले के लिए यह वाला डाइरेक्शन राइट हो जाएगा कि अगर कुछ भी ना समझ में है तो नौर्थ रटलो नौर्थ को याद कर लो साउथ अपने आप याद आ जाएगा कि आंसर आना चाहिए था वह व्यक्ति दक्षिन दिशा में देखकर न्यूस्पेपर पड़ रहे है कि एक ट्राइफिर करी अभी कि ए परसन स्टार्ट मॉर्निंग वॉप इन ए सर्टेन डाइरेक्शन एक व्यक्ति निश्शिद दिशा में सुबह की ओर चलना प्रारम करता है एक व्यक्ति निश्शिद दिशा में सुबह की ओर चलना प्रारम करता है and his shadow he is left तता उसकी परचाई उसके बाई और बन रही है इस शड़ो इस लेफ्ट इन विच डारेक्शन इस स्टार्ट मॉर्निंग वॉक्ति दिशा में सुबह की सेर कर रहा है मैं गलत आंसर लगाऊंगा ताकि मैं उन महान शक्स को ढूंड सको पहले वाले तो एक बार समझ में भी आता है कि गलती कर सकते हैं पर यह दूसरी बार गलती करने वाले तो अदबुत शक्त मिलिये इन से इनके नाम है सौरब नितीश निशा रिनोबा सूरज सोम्या इन्हें भी कलेक्टर बना है और यह दूसरी बार भी गलत आंचर निकालते हैं इन्हें भी महान बनना है तो इसकते हैं कि यह भी महान शक्स है इन्हें भी कलेक्टर मास्टर कई बार बता रहा हैं कि सुबह के समय सुबह के समय सुबह के समय पढ़चाई हमेशा लेप्ट म में बनती हैं लेप्ट में बनती रहें सुभा के समय पर चाहिए अगर वित्ती का चेहरा उत्तर की और हो लिखिएगा एक और सब्सक्राइब वन मॉर्णिंग आफ्टर सन्राइज एक सुभा सुर्योदय के पश्षाथ सुरेश एक खंबे के सामने खड़ा है सुरेश एक खंबे के सामने खड़ा है वन मॉर्णिंग आफ्टर सन्राइज एक सुरेश एक सामने खड़ा है दशेड़ अप दपोल दशेड़ अप दपोल अब दशेड़ अप दपोल अब दशेड़ अब दपोल फेल एक्जेक्ली तुई राइट खंबे की परचाई ठीक उसके दाई और बन रही है खंबे की परचाई ठीक उसके दाई और बन रही है तो विच डाइरेक्शन वोजी फेशी तब वो अकिस दिशा में देख रहा है मैं पुना गलत उत्तर लगाओगा ताकि जिसके होने की कोई उम्मीद नहीं है ऐसा व्यक्ति मुझे पता चले मामली, अभीनव, सुमन, शिशू, निशू, अंकित इन्हें भी कलेक्टर बनना है जोती ये भी चाहते हैं कि एक बंगला हो एक गाड़ी हो और सरकार मुझे पुरिये जिलहे की जिम्मेदादी सोपे जो की एक प्रश्न के उत्तर में ही तीसरी बार की बाद भी गलती कर रहे हैं पस मुझे इतनी सी बात बता देना खंबे की परचाई और उसकी परचाई एक ही डारेक्शन में हो गिया अलगलग नुजरत कहरी अलग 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 ऐसा कभी होगा क्या कि वो खंबे के बास खड़ा है सूरज इदर है सूरज ने का खंबा तुमारी परचाई इदर इसकी परचाई भी निदर अब्यस्ली दोनों की परचाई एक ही डारेक्शन में बनी हो गिया तो अगर खंबा उसकी दाई और परचाई बना रहा है तो उसकी परचाई भी दाई भी बनी न उसकी परचाई भी दाई और बनी और सुबह के समय जिस भी वेक्तिकी परचाई राइट में बनती है उसका चेहरा केवल और केवल साउध में हो सकता है आखरी सवाल इस टॉपिक में वन इवनिंग बिफोर संसेट एक शाम सुर्यास्त से पुर्व वन इवनिंग बिफोर संसेट एक शाम सुर्यास्त से पुर्व टॉ फ्रेंड सुमिट और मोहित वर तॉ कि फिर्व एक शाम सुर्यास्त से पुर्व दो मित्र सुमित और मोहित एक दूसरे की और चहरा करके बात कर रहे है सुमित और मोहित एक दूसरे की और चहरा करके बात कर रहे है talking to each other face to face if मोहित शेडो was exactly to his right यदि मोहित की परच्छाई उसके दाई और बन रही हो यदि मोहित की परच्छाई उसके दाई और बन रही हो if मोहित शेडो was exactly to his right which direction was सुमित facing तब सुमित किस दिशा में देख रहा होगा तब सुमित किस दिशा में देख रहा होगा मैं उन्ह गलत आंसर लगाऊंगा क्योंकि मैं उन महान लोगों को तलाश सको जो पद तो बड़ा चाहते हैं लेकिन अपने रिकॉर्ड नहीं तोड़ना चाहते हैं इसमें पहला नाम आ चुका है महान शक्स सौरव का फिर उसके बाद खुश्बो ने भी अपना नाम दर्च किया इस महान सूची में फिर गुल्षण मेहनाज इन्हें भी कलेक्टर बनना है इतने सवालों में दो दो उत्तर गलत देने वालों में ये लोग है अगर नी सौरव खुश्बो निशो ये वो महान शक्स है जो एक ही गलती को दो बार करते हैं चाते पुरा जिला समालने का मौका दे दिया जाए सोचो क्या होगा जिले का क्या होगा उस जिले के लोगों का दो लोग है एक दूसरे की और आमने सामने चेहरा करके खड़े हैं जिसमें वो कह रहा है कि मोहित की शेडो शाम के समय उसके राइट में बनी और मैंने तो याक करवा है कि अच्छा शाम के समय राइट में बनने का मतलब मोहित तो नौर्थ में देख रहा होगा तो मोहित अगर नौर्थ में देख रहा होगा, तो सुमित साउत में देख रहा होगा, आंसराना चाहिए था केवल और केवल, option B केवल और केवल, option B इससे ज्यादा सवाल नहीं हो सकते मुझसे अब क्योंकि बहुत सिंपल टॉपिक है और आपको दो पॉइंट रटे होनी चाहिए क्योंकि व्यक्ति हमेशा नौर्थ में देखते हुए हम यह मान लेंगे अन्तिम टाइप को लिखेंगे लास्ट टाइप बस जो मॉर्णिंग वाला मैंने बताया था वो चीज़ आप जरूर याद रखिए कोश्चन आये नहीं है लेकिन मैं आपको दावा कर दे रहा हूं इस साल कि 99 परसेंट की गैरेंटी वाला सवाल है कि इस बार का सवाल क्योंकि मैंने इसे भेज दिया है कि मैं पेपर नहीं बनाता बेलकुल उसमें कोई डावती नहीं लेकिन अब इतने वर्षों से हूं तो कुछ तो परीचे निकली आते हैं सना कहरी अधी वो कोई वेक्टि पुर्व में देखें इमेजिन करो कोई वेक्टि अगर पुर्व में देखें तो वो भी कोई सवाल होगा पुर्व में देखें तो इसका मतलब या तो शेडो सामने बनेगी या पीछे बनेगी एक लाल क्या कह रहा है दोपर के बारा बज रहे हो तो मैं के वल इतना कहूंगा कि वो दोपर के बारा बजें सवाल नहीं बना था कैसे कैसे सोचते हो तुम लोग कहां कहां चले जाते हो मतलब मुझे वो विध्यापन आ रहा है या यह वो एक पेराशूट वालों ने पेराशूट वालों ने बनाया था एक विध्यापन कि धन के दिनों में जो डिब्बे का धक्कन रहेगा वो पूरा खुलेगा और गर्मी के दिनों में उस डिब्बे में एक होल होगा वहां से ओईला जाएगा तो एक व्यक्ति पूछता है फिर बढ़सात में क्या करेंगे तो वही सवाल ए सुभर का सवाल आया शाम का सवाल आया तो दोपर के सवाल क्या है हम कुछ नहीं करेंगे जो वी को सब्सक्राइब करेंगा को कि आयरा जीवन पर लूटते हैं है और बात्चीव करते हैं हुज्स कन आखरी टाइप ऑट- सेवन दोपर में ट्योंकि ऐसे तो सवाल पिर आप कहोगे कि 11 बजे का सवाल बताओ, 3 बजे का सवाल बताओ, तो sun exactly या आतो west में या east में जो time रहता है उस time के सवाल बते, तो ऐसे तो कोई कहेंगा कि 11 बजे, sun नाउंत East में है, साउत East में है, ऐसी चीजे नहीं च δενती है, ताइप सेवन पर आईए ताइप सेवन आखरी टाइप है इसमें सवाल ऐसे बनता आए था आपको इनीशल डाइरेक्शन निकालनी पड़ेगी इनीशल डाइरेक्शन निकालनी पड़ेगी फाइनल डाइरेक्शन आपको दी जाएगी है कि सिंपल सवाल है मेरे नियमों पर आधारित रहेगा रेकिना फरसन इस ट्रेवललिग इने सर्टेब डारेक्शन एक व्यक्ति निश्चित दिशा में चलना प्रारम करता है है कि अशेंस ट्रेवलीग इने सर्टेन डारेक्शन एक व्यक्ति निश्विद दिशा में चलना प्रारम करता है एक परसन इस्टार्ट ट्रेवलिंग इने इस सरटेन डारेक्शन एक व्यक्ति निश्विद दिशा में चलना प्रारम करता है Turn two times right and one times left दो बार दाए और एक बार बाये मुड़ता है turn two times right and one times left दो बार दाए और एक बार बाए मुरता है now he facing toward अब वह किस दिशा में देख रहा होगा now he facing toward east अब यदि वह पुर्व दिशा में देख रहा हो now he facing toward east अब यदि वह पुर्व दिशा में देख रहा हो in which direction is start traveling तब उसने चलना किस दिशा में प्रारम किया होगा in which direction is start traveling तो उसने चलना किस दिशा में प्रारम किया होगा पहला सवाल है सीखने पर ध्यान देंगे पहले मैं समझा रहो फिर अगले से आप प्राय करें एक प्रैक्टिकल करें हम लोग एक प्रैक्टिकल करें एक व्यक्ति नौर्थ में जा रहा था फिर उसने राइट टन लिया और वह इस्ट में पहुच गया इस्ट में पहुच गया अब इमेजिन करो कि वह वापिस उसी जगा आना चाहता हो तो जहां उसने राइट लिया था वह वापिस आते समय वहां लेप्ट लेता है और एंटी क्लॉक वाइस अपनी इनिशल पॉइंट पर पहुच था हैं इसका मतलब यह हुआ कि जाते समय जहां जा जो टर्न लेगा आते समय उसने वहां उल्टे ली होंगे आते समय वहां वहां उल्टे लेगा यह लॉजिक समझ में आ रहा है तो मैं क्या कर रहा हूं कि उसको फाइनल से इनिशल चलाओगा और वह जहां पहुच जाएगा वह जहां पहुच जाएगा मैं कि वो उसकी इनिश्यल डारिक्शन होगी मैं मान लोगा कि वो उसकी प्रारंबिक दिशा होगी तो सक्से पहले तो मैं अतने नियम लगाओगा मैंने जो पढ़ायता लोगो जब भी कोई वेक्ति राइट और लेट टन लेता है एक एक तो डारिक्शन बदलती नहीं इक्वल टन ओर एक लेट टन के एक आरण डारिक्शन नहीं बदलेगी तो एक राइट और एक लैट कैंसल हो गया है बच गया एक राइट डन अट है जो कि तुम आंगा जाते समय राइट लिया है आते समय तो लेट लेगा यह कहां से इस्ट से महुदए वो इस्ट से लेप्ट लेगा इस्ट से और इस्ट से लेप्ट लेने का मतलब 20 clockwise मैं कहूंगा कि स्व्यत्थी ने चलना नौर्थ दिशा में स्टार्ट किया होगा मैंने एक लेप्ट ले लिया उसे फाइन है और मैं राइट को लेप्ट में इसलिए बदल रहा हूँ क्योंकि मुझे उसे स्टार्टिंग पॉइंट की और लाना है मैं इसको प्रूप करके दिखा देता हूँ नौर्थ में गया चलना शुरू किया होगा दो बार राइट टन लिये होंगे दो बार राइट टन लिया होगा तो इस्ट में पहुच गया होगा फिर रिपीट कर रहा हूँ मैं सवाल का अंसर दो राइट और एक लेट लिया था मैंने कहा कि यह कैंसल कर दिया वो एक राइट ले रहा है तुम उसे वापीस ला रहे हो तुम एक लेट ले लो जहां भी पहुचा था उससे एक लेट ले लो तुम्हें पता चल जाएगा है वह कहां से चलना स्टाट कर आ संसरा्ष करा कैं है और ट्र कर करके देखो में लेटन इपरसण स्टेवछल इनने सर्टिन डारिक्शनर कि एक व्यक्ति निशिद्धिशा में चलना प्रारम करता है। वह दो बार दाए और तीन बार बाए मुड़ता है। अब वह दक्षिन दिशा में देख रहा है। वह दक्षिन दिशा में देख रहा है। इन विच डारेक्षिन इस्टार्ट ट्रेवली तब इसने चलना किस दिशा में प्रारम किया होगा। इन विच डारेक्षिन इस्टार्ट ट्रेवली। तब उसमें चलना किस दिशा में प्रारम किया होगा। झार्ट किस दिशा प्राम किस दिशा ट्रेवली तब प्राम किस दिशा न्या रहा है। नॉर्थ, साउथ, एस्ट, वेस्ट, मैं वो आंसर लगा रहा हूँ जो कभी हो ही नहीं सकता है ताकि उन महान शक्स को ढूंडू जो फिर भी लगा रहा है वही आंसर अद्बुद्ध, सत्य प्रकाश, यह लाल तो मुझे से बहुटा हूँ पुछता है छविया विगड़ जाती है कई बार, सत्य प्रकाश, जानू, खुशी, शिवप्रता, प्रतिका, शिशू, अनीता और प्रताश यह वो महान शक्स है, जिनको लगता है कि वो साउध में ही था, जो कि उत्तर कभी भी नहीं हो सकता था स्वर्णी मक्षरों में लिखा जाए, ओम, आर्थी, यह वो लोग है जिनके नाम स्वर्णी मक्षरों में लिखे जा सकते हैं तुक्का भी लगाएंगे तो यह तो नहीं लगाएंगे कि वो साउध में गया है, तो ओबिसली राइट लेप्ट अलग लगाएं एक लेप्ट जाते समय लिया, एक राइट आते समय लेंगे, साउध से एक राइट दिला दो बस उस्वेक्ती को डाइरिकली पता चल जाएगा कि वो अव्यक्ती वेश्ट दिशा में चलना प्रारम कर रहा होगा, तो यह भी वो महान शक्स है, जो लोग नहीं जान पाएं दूसरी बात, आपको मैंने कहा कि जितने उसने जाते समय लिया थे, बस फेस बताएंगे अब लोगे, उसका चेहरा बता सकते हैं, कि उसने चलन कहां से स्टार्ट किया हो, एक लेप्ट बचा तो उसको एक राइट में बदल देंगे, थ्यू राइट में बदल रहे हैं, क्यूंकि उसको हम फाइनल से इनिशल लेकर आ दें, उल्टा जाता है, हम उसकी इनिशल डायरिक्शन की बात कर रहे हैं, इनिशल डायरिक्शन की, इसी लिए हम उसको फाइनल से उल्टे टर्न देकर पहुचाना चाहते कि वो कहां था इसी के साथ डाइरेक्शन नाम का यह ध्याय समाप्त हो जाता है अब मैं पहले ज़रा एक बार जान लो कि कितने टॉफिक अपने बचे हैं कि मैं पढ़ते जा रहा हूं मुझे यस और नो जो शुरुवात से क्लास कर रहे हैं कैलेंडर हो चुका है कैलेंडर क्लॉक कि डाइरेक्शन अभी कंप्लीट किया अरित्मेटिक रिजनिंग अंक गनीतियत तर्क शक्ति पहला टॉपिक बचा है अरित्मेटिक रिजनिंग अंक गनीतियत तर्क शक्ति ब्लड रिलेशन बचा हुआ हैं आच सीरीज नंबर सीरीज अल्भाबेट सीरीज कोडिंडिकोडिकोड़िकोड़ बचान विर कौडिंडीचेटिग बच्टल डॉजी कले इस सार लोजीचल में विंडाबार्यग रैंकीड सब हो गया है सिलोजिजम स्टेटमेंट कंक्लूजन अजंशन आर्गूमेंट कोर्स ऑपेक्षन हो चुके ही सिलोजिजम कथंतर्क कारवाही धारना पासा डाइस फिर काउंटिंग ओफिगर चित्रो की गणना कितने ट्रेंगल कितने स्क्वेर मिसिंग चूटा हुआ पद क्यू गन और गनाद मिरर और वाटर इमेंज हो haven ने मीरर ओर वाटर जो किया है वो तो घड़ी में किया था यह अलब टॉपइक है पुड़ा तो लिख दीजे यह थे तौपइक बचे हैं किस टौपीक को लगब दो से तीन दिन लग atrás 2 दिनों का टौपइक 2 दिनों का टौपइक है एक कि लोका prototype है मतलब तीन और चार साथ और तीन दस क्लास नेक्स टेन क्लास में रिजनी खत्म हो जाएगा और फिर हम आ जाएंगे अहले डाटा सपीशंसी फिर डाटा इंटर्पेटेशन फिर कॉम्प्रिहेंशन पर तो लिख लीजे आज शुरुवात करते हैं अरित्मेटिक रिजनिंग अभी मैंच में टाइम लगेगा अभी पहले अब रिजनिंग के बारे में चर्चा करें डाइग्राम सिरीज अब आता नहीं मैं दिखा दूगा बली आप लोगों लिखेगा अलफाबेट सीरीज नंबर सीरीज सब सीरीज में पढ़ेंगे हम लोग सब पढ़ेंगे ठीक है कॉम्प्रियेंशन भी होगा पूरी तरह से होगा लिखेगा अब यहां पर आप लोग अरित्मेटिक रिजनिंग अंक गनितिय तरक शक्ति याद रखेगा कि मैद्स और इसनींग का संगम है और संगम ऐसी जगह थे जा पांग धूये जाते हैं इसमें मैद्स और इसनींग दोनों अच्छा होना चाहिए को यह उत्तर आएगा हर सवाल अपने आप में युनिक होगा मैं कोशिश करूगा कि आपको अधिकतर सवालों में ट्रिक्स दे सको ताकि आप उत्तर निकाल सके UPSC में इसके सवाल 3 से 4 और कभी-कभी 5-6 भी आ जाते हैं पहला सवाल लिखे रहे हर सवाल अपने आप में टाइप है तो आप टाइप 1 भी लिख सकते हैं पहला सवाल इनन इग्जामिनेशन एक परिक्षा में प्रश्न के सही उत्तर पर प्रश्न के सही उत्तर पर तीन अंक दिये जाते हैं और गलत उत्तर पर एक अंक काटा जाता है कर इंब मेंटेंशन ए यह च्टूदेंट सिक्यूर् थ्री मार्ग अाय को स्टुडेंट सी्ًटूर्ट्री मार्ग ओन एवरी क्रीक्ट आंशर i की परिक्षा में प्रस्ण के सई उत्तर थीन अंतringe दिये हैं और गलत उत्तर पर एक अंग काटा जाता हैं एंडिदाट वन माक्स और वरी रॉंग आंसर एंडिदक्ट वन माक्स ओन एवरी रॉंग आंसर कि ए स्टुडेंट अल्टेम अउन सिटी कोश्चन एक विद्यार्थी ने कुल कुल साथ प्रश्नों के उत्तर दिये एक विध्यारती ने कुल साथ प्रश्नों के उत्तर दिये एंड सिक्योर वन थर्टी मांक और उसे एक सो तीस अंक मिले एक सो बीस लेगना एंड सिक्योर वन ट्वंटी मांक उसे को लेक सो बीस अंक मिले नंबर आप कोश्चनी अटेंड करेकली देन नंबर आप कोश्चनी अटेंड करेकली तब इसने कितने प्रश्न सही हल किये होंगे नंबर आप कोश्चनी अटेंड करेकली तब इसने कितने प्रश्न सही हल किये होंगे पहला सवाल है सीखने पर जड़ा ध्यान दो अगले सवाल से आप ट्राय करना है देखो सही करेगा तो तीन गलत करेगा तो माइनस वन पहले किताबी में ठड़बता दे रहाएं कि किताबे कहती हैं माना उस विद्यारती ने एक सप्रश्न सही हल कियोंगे तो ओबियस्ती माइनस एक्स उसने गलत हल कियो एकुर्ष्ट्ट्ट्टर करेगा तो तीन नंबर मिलेंगे दस करेगा तो तीन नंबर लेकिन उसके नंबर माइनस भी हुए जितने गलत करेगा एक गलत पर एक कटेगा दो गलत पर दो कटेंगे दस कोश्चन गलत तो दस नंबर कड़ जाएंगे हम कहेंगे टोटल एक सो तीस अंकों से एक सो बीस अंकों से मिले हैं एक सो बीस सॉल कर देंगे हम इसे माइनस सिक्ष्टी माइनस माइनस प्लस तो सिक्ष्टी को उधर भेज़ दू यह जाएगा फोर एक्स हम कहेंगे कि महोदय उसने 45 पोश्चन सही हल किये होंगे 45 पोश्चन यह किताबी तरीका है अच्छा तरीका है कोई बुरा नहीं है मेरे तरीके बराईए जहां मैं अपना दिमाग लगा कर उत्तर बता रहा हूं ध्यांग से सुनना जब कोई विद्यारती एक्जाम हॉल में कोश्चनों को अटेम करता है तो वो यह सोचकर अटेम क वो एक और 180 सोच बैठा है लेकिन जब उसमें पेपर चेक किया तो उसे पता चला कि उसका एक प्रस्न तो गलत हो गया अगर उसका एक प्रस्न गलत हो गया या उसको पता चला तो कितने नंबर का नुकसान हुआ कितने नंबर का बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया शिवा का जो वो तीन दिमाद में सोच बैटा था तीन नंबर के आएंगे वो तो गए एक नंबर और काटा जाएगा इक्ष्ट्रा उस विचारी के चार नंबर का नुकसान होगा अगर उसके दो प्रश्ण गलत हुए तो कितने का नुकसान होगा आठ का किसी ने का कि उसके चालिस नंबर काटे गए चालिस नंबर काट दिये किसी ने का कि उसके चालिस नंबर काट दिये गए वो आपका हैंगे कि सर उसके दस प्रश्ण गलत हुए थे बट ये गरीब तो कह रहा था कि 120 ही मिले मतलब 60 नंबर काटे गए चार के इसाब से 15 कोश्चन गलत करके आया ये गरीब इसका मतलब 45 प्रश्ण सही हल किये हुए हम कहेंगे कि महोदा एक 45 कोश्चन उसने सही हल किये हुए सोचा था कि एक सो आएंगे 180 पर आये 120 कट गए 60 एक पर 4 का नुकसान 15 कोश्चन गलत हुए 60 में से 15 गलत हुए तो सही होंगे 45 और मान लीजे तीसरा में धर दे रहा हूं मैं और एक में धर दे रहता हूं मान लीजे एक्जाम हॉल में में मेमोरी लॉस मतलब पेपर देखते ही दिमाग से सारी चीजे गायब पुरा ब्लैंक तो भी हिम्मत नहीं आरेंगे तब हम अंतिम प्रयास करेंगे बाय ओप्शन अगर ओप्शन 45 मान लो ए है तो 45 के हिसाब से उसके नंबर आने चाहिए थे 135 पर क्यूंकि माइनस मार्किंग है तो इसका मतलब 15 गलत किये तो 15 नंबर कट गए क्या 120 नंबर की बात चीथी अगर हां तो हमने जो बाय ओप्शन सोचा वो सही सोचा है तो अब आप पर डिपेंड है आप यह भी तरीका अपना सकते हैं यह मेरा तरीका है और यह तो सदा बाहर तरीका है कुछ भी हो जाए हमें तकलीप नहीं आए जो भी देखो मेरे लिए तो तीनों ही में धर अच्छे है क्योंकि मुझे तीनों आते हैं आप बिसाइट करो आपके लिए जो बेगर है ठीक है अब आपको ट्राइ करना है प्रश्न और कोशिश करना मेरा सवाल इदर खत्म हो और आपका जवाब आ जाए लेक्ना इन एकजामिनेशन एस्टुटेंट सीक्यूर फोर मास अले करेक्ट आंसर एक परिक्षा में प्रश्न के उच्थर पर चार अंक दिये जाते आजए एक। एक परिश्चा में प्रश्ण के सयुक्तर पर चार अंक दिये जाते हैं, जबकि गलत उत्तर पर एक अंक काटा जाता है। एक विध्यारती के एक सो साथ अंक आते हैं, एक विध्यारती के एक सो साथ बहुत कम नंबर हो जाएंगे, तोड़े नंबर बढ़ा देते हैं, एक विद्यार्टी के 240 अंक आतेइं। एक विद्यार्टी के 240 अंक आतेइं। जब वो असी प्रश्न अटेम करता है। एक विद्यार्ती के 240 नंबर आते हैं, जब वो अस्की प्रश्ण अटेम करता है, इस्टूडेंट सीक्योर 240 मांक्स, वेन अटेम 80 कोश्चन्स, तब इसने कितने प्रश्ण सही हल किये होंगे, तब उसने कितने प्रश्ण सही हल किये होंगे, बहुत बढ़े होंगे, नंबर आते हैं, यह टेम करेंगे, देखना मैं फिर से अल कर रहा हूँ, जिनके नहीं आएं, वे लोग ज्यादा ध्यान दे, यह गरीब आदमी घर पे गया और सोचा होगा, कि मेरे तो 320 नंबर आने हैं, लेकिन आए 240, कट गए 80 नंबर, एक पर 5 नंबर का नुक्सान हुआ इसको, एक एक गलत सवाल, 16 सवाल गलत कर दिये, 80 में से 16 सवाल गलत हो गए, तो 64 सवाल सही हलुए होंगे, आंसर आना चाहिए था, और मुझे नहीं लगता है, कि अब ऐसे सवालों में, कही कोई दिक्कत आ सकती से, हम प्रैक्टिस अब जादा नहीं करेंगे, अंडर्स्टूड है कि हाँ, ऐसे सवाल हमें करने पड़ते हैं, 0.66 वाले कुष्चन जनरल इसमें नहीं बनेंगे, क्योंकि फिरो दशमलों में सेट नहीं होते, 5 से डिवाइड इसलिए किया, क्योंकि 4 नंबर तो पहले छीन लिए गए, जो सोच रहा था कि 4 आएंगे वो तो गए, और एक एक्स्ट्रा नुप्सान करना पड़ेगा, एक माइनस हो जाएगा न, डिड़क्त हो जाएगा न, बहुत ही सिंपल सवाल है, बताव दर्ध देने वाले कुष्चन कहे रहे हैं, बाई ऑप्शन देख लो, 64 कुष्चन आप्शन ये था, वो सोच के बैठा होगा, कि 4 चोग 16,256 नंबर आएंगे, लेकिन 80 में से 64 गलत हो गए, 16 नंबर कट गए, जो आपको बेटर लगे वो आप यूज करिए, तोकि मुझे तो आंसर चाहिए बस, नहीं मेथर से नहीं करेंगे, इतना सिंपल तरीका बताया और फिर भी आप कह रहे हों कि जब ये कटी में तो ये तो अध्बूत है आपके लिए, एक स्वाले में टाइम कितना लगए का ये भी तो देखो, बिल्कुल सोचना ही नहीं है, ज्यादा ज्यादा बाई ऑप्शन या सेकर्ड में थाड लेकिन फर्स में तर इसले नहीं क्यूंकि वह लेंडी जाता है बहुत जाद है, तो कलम देखेंगे इसमें टाइप टू और उसके आगे की बातचीत आईए मैथमेटिक्स पर लोटते हैं, तो मैथमेटिक्स में लोटने से पहले मैं फिर रिपेट कर दू आज UPSC के फॉर्म आएंगे, तो जैसी फॉर्म आएगा तो हम आज आएंगे यूट्यूब पर आपको सारी बाते बता देंगे रणनीती से लेकर आपका OTR One Time Registration, जो भी आपके Class Certificate, Age Criteria है, सब चीजे वो Class जब आएगी तो आप तयार रहेगा लेट्स क्राक UPSC CSE हिंदी पर जिसमें सारी चीजी हम पूरी तरह से समझाएंगे पुना, बाकी Economic Survey का कल का Class न देखा हो तो देख लिजेगा, लेट्स क्राक UPSC CSE हिंदी पर सर्वे की Class और आज बजट हैं तो बजट की Class भी हम चर्चा करेंगे, तो Maths में हम लोग Time and Work के आखरी जो टाइप 1 में लेवल आठवा है, उस पर पहुच रहे है नववा लेवल, जो सबसे टिपिकल टाइप है, समझ में नभी आये तो छोड़ देना, समझ में आये तो ही करना, वैसे जरूर नहीं कि यही टाइप आएगा. Maths में अभी तक हमने जो Time Work में सवाल देखे थे, उसमें यह नया टाइप इसले गए, यहां आखरी लेवल है, इसमें सवाल आते हैं Alternative Work के, एक आंतर क्रम में काम करने के, अल्टरनेटिव का मतलब एक दिन AI, फिर अगले दिन BI, फिर AI, फिर BI, ऐसे सवाल अपने नहीं किये थे, तो एक अल्टरनेटिव वाला सवाल देख लीजे, लिखेंगे, A and B can do a piece of work in 15 and 20 days respectively, A तथा B किसी कारे को क्रमश 15 और 20 दिन में पूरा करते हैं, A तथा B किसी कारे को क्रमश 15 और 20 दिन में पूरा करते हैं, they start work alternatively and work start by a, इनोंने एकांतर क्रम में कारे करना प्रारम किया, दे बड़क अल्टरनेटिवली इंवर्क अल्टरनेटिवली। इन वनी आंतर करने कार्य करना प्रारम किया। प्रारम ए ने किया, देन इस वर्क, देन, इस वर्क फिनिष्ट, इन हो मेन देन्स, तब यह कार्य कितने दिन में पूरा वोगा, कि इधर ध्यान देंगे, पहला सवाल है, 15 और 20 दिन, LCM 60, रेट 4 और 3, देखो, अब alternative work का मतलब यह समझेंगे, कि पहले दिन A आएगा, 60 काम करना है, उसमें से 4 काम करके चला जाएगा, क्योंकि उसकी रेट 4 हैं, और रेट का मतलब एक दिन में किया गया काम है, तो हम कहेंगे कि यह चार हो जाएगा, फिर अगले दिन B आएगा फिर तीन काम होगा फिर A आएगा फिर B आएगा फिर A आएगा फिर B आएगा तो कुछ भी हो दो दिन में जो साथ काम हो रहा है अगले दो दिन में भी वही साथ काम होगा तो ऐसे सवालों में लालली ध्यान से सुनेंगे हमारे लिए important है दो दिनों का काम हम कहेंगे कि सरर कुछ भी हो लास्ट में हो सकता है कि काम कोई एक वेक्टी गया और खतम करके आ गया वो दूसरे की जरुवत ही ना पढ़ियो या दूसरे की जरुवत पढ़ियो तो कुछी दिन के लिए पढ़ियो पूरा समय के लिए ना पढ़ियो कुछी घंटों के लिए पढ़ियो पूरे दिन के लिए ना पढ़ियो तो हम पहले नस्दीक पहुचेंगे नस्दीक पहुचेंगे मतलब साथ काम के नस्दीक पहुचेंगे तो जल्दी जैसे आप चाहो तो ऐसा लिख सकते हैं दो दिन में साथ काम अगले दो दिन में साथ काम तो आप छे दिन में किस काम करोगे डाइरेकली लिख देखेंगे कि से डिवाइड होता हूँ, 60 का smallest number, 60 का smaller number, जो 7 से डिवाइड होता हूँ, आपने का सर 56, मैंने का कितनी बार multiply करना पड़ेगा, आठ बार, इसका मतलब कि 7-7 ऐसा काम, आठ बार करना पड़ेगा, आठ बार करना पड़ेगा, तो 16 दिनों में काम हो जाएगा, 16 दिनों में ये क काम बचा कितना है, तो काम बचा है 4, मैंने का किसकी बारी है, तो भई पहली जो शुरुबात करेगा, और डेस पर पहले दिन, तीसरे दिन, पाचवे दिन, सातवे दिन, पहला वेक्ती आएगा, तो पहले की बारी थी, काम बचा था 4, उसकी रेट भी 4 की ही निकल गई, त इसता मतलब महोदय अगले एक दिन में विचारा ए जाकर काम पूरा करेगा साथ काम करने में कुल सत्रा दिन लगेंगे। काम पर फोकस करोगे, वो उनके रेट के जोड के बराबर ही आएगा जो उनकी रेट होगी उनके बराबर। फिर दूसरी स्टेप आप नस्दीक पहुचोगे इन नस्दीक का काम कितना हुआ फिर एक-एक को भेजोगे वापिस, शुरुआत जो करेगा पहले वो जाएगा, फ जो भी उत्तर होगा न वो 15 और 20 के बीच का अंसर होगा मान लो कि ओप्षन ऐसे दिये होते 17 22 12 और मान लेते 14 तो हम कहेंगे कि फिर तो उत्तर डाइरिकली लगा दो पर अगर ओप्षन ऐसे गंदे दिये जाएं कि सत्रा सोला सही दो बटे तीन अट्रा सही एक बटे तीन उन्नीस तो फिर तो आपको केवल अपनी मेहनत पर यतिन करना होगा तो नोट कर लिजे आप दो दो दिन के हिसाब से मैंने नस्दीक पहुचाया आपको फिर दीमे दीमे घबराओं ने अभी एक-दो सवाल ओल करें करेंगे तो शायद मस्तिष खुलेगा अभी नोट करिए बस अभी आपको ट्राइ करना है कि गवरायना करो मैंस में मैंस को कई स्टेप में तोड़ दिया करो पर देखा करो कौन सी स्टेप तकलीप डायक है करा करो क celebrता करा करेंगे जीमे अभी अभी के तोड़ में हएक्दा के।ेा कर देखा करेंगें बलागा है लिखेंगे, A and B can do a piece of work in 12 and 16 days respectively, A और B किसी कादे को ख्रमच 12 और 16 दिन में पूरा करते हैं, A and B can do a piece of work in 12 and 16 days respectively, A and B किसी कादे को ख्रमच 12 और 16 दिन में पूरा करते हैं, येर la this star work alternatively कि बकन्ठर में कार्यकर्य प्रारं करते हैं इन वग उंस्टर बाइए ये इन पर्ड़न में कार्यकर्यकर्य प्रारं 쪽 य। और कार्यकर्य प्रारंब एके द्वारा किया जाता है एन वर्क्स्टर बाई ए और कार्य का प्रारंब ए के द्वारा किया जाता है and work start by a then this work finished in how many days तब यह कार्य इतने दिन में पूरा होगा लुटिए पुटिए र सकफ्छ यह pharmacy जा सकते है लो झाक जा होगा लुट रहा है और दढ़िए OH कि मैं एक गलत उत्तर लगा रहा हूँ और ऐसा गलत जो कभी हो नहीं सकता थाकि मुझे पता चले कि वह लाल जो मेरी बातों पर ध्यान नहीं दे रहा हूँ कि यह वह लाल और लाली है कि जिनें समझाना बहुत मुश्किल है मैंने तुक्का लगाना भी जताया कि अगर कुछ भी हो तो तर बारा और सोला के बीच का आ सकता है लेकिन बारा से कम और सोला से ज्यादा नहीं आएगा तेकिन वो यह महान लोग इने कलेक्टर बनना है नरेश पिंकी दिव्या नामिया येस पूजा ओम प्रगति दीप यह वो महान लोग है इने कलेक्टर बनना है और उनको मैंने बताया यह उत्तर पो हो इनी सकता था पहले दिन ए आएगा चार काम करेगा बी आएगा तीन काम करेगा दो दिनों में साथ काम हो जाएगा नस्दीक पहुचने का काम करते आप तो 42 काम 6 बार multiply से आता इसका मतलब की 12 दिनों में 42 काम हो जाता पर काम पूरा नहीं हुआ मैंने का अभी काम पूरा नहीं हुआ तो पूरा करो आपने का ठीक है फिर एक को भेजा एक चार के इसाफ से क्या पूरा छे काम चार से करवाओगे पूरा छे काम एसे ही कराओगे हम कहेंगे नहीं क्योंकि वह तो एकी दिन काम करेगा फिर चार काम होगा पятель भाग जाएगे फिर बी को बुलाया अब काम बचा के वल दोो और वो कह रहा है कि मैं तो तीन करूंगा मैंने का भी पूरा मत करो जितना हो सकता है उतना खतम कर रो तो दो काम तीन के हिसाफ कम्प्लीट हो जाएगा तीरा सही दो बटे तीन दिनों में ये काम कम्प्लीट हो जाएगा एक ट्राइ और करके देख लो कटिन सवाल है इसकी भी कर सकते वाद A and B can do a piece of work in 12 and 15 days respectively के और बी किसी कारे को क्रमश बारा और पंदरा दिन में पूरा करते हैं A and B can do a piece of work in 12 and 15 days respectively इब दे वर्क अल्टरनेटिवली यदि वे कांतर क्रम में कारे करें A and work start by B और कारे का प्रारंब भी करें तो यह कारे कितने दिन में संपन्न होगा तो यह कारे कितने दिनों में संपन्न होगा कर्दा बार पंदरिए वे संपन्न होगा कितने दिनमें दिन को यह कारे कितने दिन्दिए प्रारंब भी करें बहुत बढ़िया जिन लोगों ने भी सी आंसर लगाए हैं बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जिन लोगों ने भी सी आंसर लगाए हैं बहुत बढ़िया। देख लिए देख लिए दो दिनों में नव का नस्दीक पहुचाएंगे 54 जो 9 से पूरा डिवाइड होगा 12 दिनों में 54 काम अब बारी B के आएगी शुरुवात B ने किये वो एक दिन में 4 काम करके चला जाएगा अभी भी काम पूरा नहीं हुआ 13 दिनों में 58 काम ही हो पाएगा 13 दिनों में 58 काम हो गया अब यह आया 5 के एसाफ से मात्र दो काम करना था 13 सही 2 बटे 5 दिनों में अब यह काम खत्म हो जाएगा तो इतने डाइवर्सिटी के सवाल है ताइम एंड वर्क में 1 में परसंट बेश्ट कोश्चन अपर अब लिखना टाइप टू ग्रूप परसंट पेश्ट समूपर आधारिक प्रश्चन जैसे मैंने अब लिखना टाइप टू ग्रूप परसंट पेश्ट अब बताया था दो टाइप के सवाल आते हैं ग्रूप परसंट बेश्ट समूपर आधारिक प्रश्चन इसमें दो तरीके के फार्मोले हैं पहले ग्रूप और दूसरे ग्रूप के ध्वारा किया गया काम, वर्क सेम हो. if the both group doing same type of work और दोस्रा दोनों ग्रूप के द्वारा किया गया काम अलग हो इक्वल ना हो अलग अलग हो इक्वल ना हो अगर दोनों ग्रूप के द्वारा किया गया काम इक्वल है तो फार्मूला होगा M1, D1, H1 is equal to M2, D2, H2 M1 मतलब पहले ग्रूप में कितने आदमी है D1 मतलब पहले ग्रूप को कितने दिन लगे H मतलब कितने घंटे पहला ग्रूप काम कर रहा था M2 मतलब दूसरे ग्रूप में कितने आदमी कितने दिन, कितने घंटे कई बार घंटों की वैल्यू नहीं दी होती अगर नहीं दी है तो फिर फार्मोला हो जाएगा M1 D1 is equal to M2 D2 घंटे वाली चीज़ आठा देना लेकिन अगर दोनों के वर्क सेम ना हो तो पहले ग्रूप के द्वारा और दूसरे ग्रूप के द्वारा जिस रेशो में काम किया जाएगा उसी रूप में M1 D1 H1 को लगाएंगे तो काम ज्यादा तो आदमी ज्यादा दिन ज्यादा घंटे ज्यादा अगर घंटे की वैल्यू यहाँ भी न दी हो तो मेन फार्मोला यही बन जाएगा बैसे मेनली यही दो फार्मोले यहोजो बहला जब दोनों ग्रूप के द्वारा किया गया से मोख और दूसरा जब दोनों ग्रूप के द्वारा किया काम अलग अलगोगू और त त लिखेगा पहला प्रश्ट 20 men can do a piece of work in 30 days 20 आदमी किसी काम को 30 दिन में पूरा करते हैं 20 आदमी किसी काम को 30 दिन में पूरा करते हैं then 24 men finish the same work in how many days तो 24 आदमी उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे 24 men can do the same work in how many days 24 आदमी उस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे अब उस काम का मतलब वह काम सेम है तो आपको number of main or days दिये हुए है पहला सवाल है बहुत ही simple सवाल है इसके चार लेवल के सवाल इसमें हम पढ़ेंगे यह पहला लेवल है हमने का भी पहले कितने आदमी थे 20 कितने दिन थे 30 अब कितने आदमी है 24 कितने दिन निकालना है चार से कैंसल किया छे बार पांच बार अब यह काम 25 दिन में पूरा हो जाएगा यदि आप 24 आदमी काम करने आ रहे हो तो अब यह काम 25 दिन में पूरा हो जाएगा आप ट्राइ करिए 16 मैं कैन डू अप वर्क इिन त्वंटी सेवन देग सोला अदमी किसी कार्य को सटाईश दिन में पूरा करते हैं शोला आदमी किसी कारे को 27 दिन में पूरा करते हैं, तब शतीस आदमी इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगा? बहुत बढ़िया हो जाएंगे ऐसे सवाल बहुत इजी है 16 आदमी 27 दिन 36 आदमी कितने तीन चार बारा दिनों में अब यह काम समाप्त हो जाएगा two com & kaka w मतलब को था यह कुषिय के यह किसे के डाउट है ऑचले कि मतलब वर्प होता है कि लास्त वाले का प्रकिस्था इस वाले का पारा हैं अभी हम इकोल वाला भी देखते हैं अभी तो इकोल वाला ही है ठीक है हाँ कोई बात नहीं मेरे जाप से स्किप कर दो उसको तो मेरा काम होता है कि मैं पूरे टाइप बताओ अब ऐसा तोड़ी की हर टाइप करने ही है यूपी असी सवालों में हमें पचास का टार्गेट करना है तीस सवाल छोड़ने वाले भी हैं तो पचास के लिए हम तयारी करेंगे ठीक है लिखना अब मैं एक सवाल उसमें वह अला दे रहा हूं जिसमें घंटे भी आ जाएं तो हम कैसे सवाल करेंगे लिखना 20 में can do a piece of work in 27 days when they work daily 8 hours 20 आदमी किसी काम को 27 दिन में पूरा कर देते हैं 20 आदमी किसी कार्य को 27 दिन में पूरा कर देते हैं जब वो प्रती दिन 8 घंटे काम करते हैं 20 में can do a piece of work in 27 दिन दिन 6 a dम्याभा करते हैं 20 आदम trailer वो प्रती हैं तैएं दिन 26 दिन Six में पूरा कर देते हैं 6 आवर, तप 36 आदमी इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे, यदी वह प्रती दिन 6 घंटे कान करें, यदी वह प्रती दिन 6 घंटे काम करें, वही काम करना है, इसका मतलब दोनों वर्क सेम है, 20 दिन 20 आदमी 27 दिन 8 घंटे 36 आदमी कितने दिनों में काम पूरा होगा, तो 3, 4, 20 दिनों में अब ये काम कम्प्लेट हो जाएगा, अब एक सवाल वो देख लेते हैं, जहाँ दोनों वर्क अलग लग का मतलब होता है, वो कहेंगे इसे सवाल कि 20 आदमी 40 पेर काट देते इतने दिन में, तो 80 पेर काटने के लिए कितने आदमी लगेंगे, या 40 बिल्ली आप 20 दिन में इतने चुए खाते हैं, तो बिल्ली का काम है चुए खाना, फिर सवाल ये भी आ सकता है कि किसी भोजना लए में, 40 लोगों के लिए इतने दिनों का खाना है, तो इतना खर्चा लगता है, 50 लोग अगर आ जाए और इतना खर्चा करना हो, तो कितना खाना तो जो खर्चा होगा, वो वर्क हो जाएगा एक तरीके से, लिखना प्रश्न, सव बिल्लिया सव दिन में सव चुए खाती हैं, 100 cat in 100 days, सव बिल्लिया सव दिन में सव चुए खाती हैं, तो बीस बिल्लिया बीस चुए कितने दिन में खाएगे, 100 cat in 100 rate in 100 days, then 20 cat in 20 rate in how many days, तब बीस बिल्लिया बीस चुए कितने दिन में खाएगे, क्रुए कितने आएगे, क्रुए कितने दिल्लिया दिन में खाएगे, अर्वाट तू यहां क्योंकि W1 और W2 सेव नहीं है कैसे पता चला सव चुहे और 20 चुहे चुहे खाना बिल्ली का काम है काम अलग अलग है M1 D1 सव दिन सव चुबिल्लिया सव दिन 20 बिल्लिया कितने दिन कैंसल हो जाएगा तो आंसर आएगा 20 बिल्लिया 20 चुहे अब सव दिन में खाये गिये जो कि बहुत कम लोगों का आंसर था कि ऐसे सवालों में आपको फार्मोले की मदद लेनी चाहिए एक्जेक्ट आंसर तक पहुँच पाएगे तो यह होता है टाइप वन टाइप लेवल वन लेवल वन में इतनी वेराइटीज है कि बिल्कुल ग्यारा बज़े बजट तो मैं पहले सुनूंगा ग्यारा बज़े फिर शाम को मैं उस पर क्लास ले पाऊगा अब लिखेंगे लेवल टू लेवल टू में खाने पिने के सवाल आते हैं जैसे लिखना सवाल कैसा होगा इनिन आर्मी कैम एक सैनिक कैंप में बारा सो सिपाईयों के लिए 31 दिनों का भोजन उपलब्द है इन आर्मी कैम एक सैनिक कैंप में बारा सो सिपाईयों के लिए 31 दिनों का राशन उपलब्द है 31 दिनों का राशन उपलब्द है बट आफ्टर 28 देज 800 सोलजर्स लिव दे कैंप लेकिन 28 दिनों के पश्चात 800 सिपाही कैंप छोड़ देते हैं लेकिन 28 दिनों के पश्चात 800 सिपाही कैंप छोड़ देते हैं 31 दिनों के लिए कितने दिनों तक उपलब्द रहेगा तब यह शेश भोजन शेश सिपाईयों के लिए कितने दिनों तक उपलब्द रहेगा पहला सवाद है लेवल टू में मैं स्वाइल कर रहा हूँ दो तरीके हैं पहला किताबी तरीका यहाँ पर पहले फूड का मतलब होता है वर्ट वही सेम तो नंबर आप मेन और नंबर आप देज यही फूड के बराबर होगा तो किताबी कहती कि भी माना कि प्रती दिन एक सोलजर एक प्लेट खाना खाता हो तो इसका मतलब उस आर्मी टैम्प में डेली 1200 प्लेट खाना खाया जाता होगा और कुल 31 दिनों तक खाना खाया जाएगा इसका मतलब कुल 37,200 अजा वहां फूड रहा होगा और 28 दिनों तक तो उन्होंने खाया न लेकिन तो 28 दिनों तक खाया 33,600 फूड उन्होंने खा लिया है इतना खाना उन्होंने खा लिया तो हम कहेंगे भी खाना बचाए 3600 प्लेट अब 3600 प्लेट खाने के लिए डेली 800 सिपाई चले गए तो भच गए 400 400 कितने दिन तक चलेगा तो 3600 बटे 400 हम कहेंगे कि अ ये खाना अगले नौ धिनों में से कि अब आते हैं मेरे तरीके फिल नेको जीवन में और गनिट में विः चीजए खाली जाती तुरु है खाना 31 दिनों तक 1200 शिपाईयों का था 28 दिनों तक खाया तो पिर क्यों इतना टेंचन ले रहे हो 1200 लोगों का 29-303 दिनों का खाना बचाएं 3600 प्लेट खाना बचाएं 400 के इसाब से 9 दिन में कतम हो जाएगा चेहरी भयानक ना बनाई है बहुत जीवन सरर है 1200 लोगों का तीन दिन का खाना बचाऊएं था 3600 प्लेट खाना बचाऊएं 400 के इसाब से 9 दिन में खतम हो जाएगा 1200 में 800 सिपाही चले गए तो 400 सिपाही तो आएंगे ना खाने क्यों निकाले कितना खाना था कितना खाल लिया सीधा देख लो इतना बचाएं खाना कि राय करीवला आप लोग तीन दिन कैसे 31 दिनों का खाना था 28 खा लिए बच्चे कितने दिन का कि तीन दिन का खाना बचाएं कि लिए लिक लिए केश्ट्स पुड़ेबल फोर 11 जर्ज फोर ए्ट डेट्स सैंशीध कैंप में सब शे pública के लिए आठ दिनों का बोजन उपलप्य्यों है है कि आ एन आर्मी कैंप फूलेबल फोर हंड js बहु फोरीट जर्टיים एक सैनिक ट्यांप में 100 सिपाईयों के लिए 8 दिनों का भोजनवी रफ्लब्द हैं 100 सिपाईयों के लिए 8 दिनों का भोजनवी रफ्लब्द है आफटर टू डेज दो दिनों के पश्चाथ, ट्वंटी सॉलजर जोइन दूटावी तो दिनों के पश्चाथ, वीस सिपाही नये जुडते आफटर टू डेज, ट्वंटी सोलजर, नि के उसचाथ सम्हुमें जुडते हैं देन समों में जूरते हैं देन इस फूट नाव इस अवेलेबल पर हाउ मेनी डेस अब या भोजन कितने दिनों तक चल पाएगा अब या भोजन कितने दिनों तक चल पाएगा छे उतर तो आई नहीं सकता है क्योंकि अब तो बीस नहीं सिपाई आ गए है बई छे दिन का खाना सौ लोगों का बचा हुआ है छे सो खाना बचा हुआ है अब एक सो बीस खाने के लिए डेली आएंगे तो पाँच दिन में खाना खतम हो जाएगा बस इतना ही सवाल था तो कल हम देखेंगे इसके आगे के लेवल 3 और लेवल 4 थोड़े टिपिकल है कल ये खतम होगा कल पाईप एंट सिस्टन भी शुरू करेंगे पाईप एंट सिस्टन में ज्यादा प्रैक्टीस नहीं करेंगे क्योंकि सेम पैटन के सवाल है जो हमने आर्टी डद्यू में पड़े है आए देख लेते हैं डाउट हलो क्या दुकार आएप साउथ फेसिंग में सर इस्ट वेस्ट सेम रहेंगा सिर्फ लेट बदल जाएगा इस्ट वेस्ट तो हमेशा सेम रहता है साउथ फेस हो या किसी का कहीं भी फेस हो तुम यह सोचो कि कभी लिशाय बदलती होगी नहीं सर आदमी बढ़ता है आदमी भी नहीं बढ़ता है आदमी का चेहरे की डारेक्शन बढ़ता है सर और अगर इस्ट वेस्ट लेंगे तो शैडों में लग फेंट या बैक पे बनेगा हाँ और सर एक पॉर्शन था सर हमारा वेंट डाइग्राम में सर अगर कोई भी वेंट डिफरेंट ग्रूप आटम बिलॉंग टुथ थर्ड ग्रूप जैसर हस्बेंड वाइफ फैमिली तो इसमें हस्बेंड वाइफ और चिल्रेन भी ले सकते हैं क्या फैमिली की ज़ले तुम यह क्यों सोचते हो कैसा होता वह ऐसा वोटा रोली याशिए वह सीखा करो कि एसा रहेगा फैमिली थो चित्र यह रहे डुढ़े हम यह सीखना हैं हम पी-छरे और कोश खुर करने थोड़ी हम सीखने बैटे कि husband wife family का निर्मान करते है husband wife तुम जो सोच रहे हो बच्चे का निर्मान करते हैं वो फिजीकली बात चीछ चल रही है तो मैंने पहली बात कह दी थी कि यह relation इस बात पर तुम्हें मैंने का थीन पकड़ा करूँ थी जो मैं शुरुवात में पढ़ाता उस थेवरी उकर फोकस किया करते हैं तुम सोचते हो कि नहीं अगर या यह आ जाता तो क्या होता यह चीजे तब की है जब तुम अतने की फेस को खतंब करते हो अजया सृ तंग जाओ तुम्हों यहाई सृ ट्क्योगुबस दिए करते हो कि झालाँक मैंदे की है और देह जड़ाऊ से यहिए जाता है यहाज से जड़ा दिक हैं के लानाओ जाता है कि पक्या है ।ुम्हार डवास का टोक्ष्ण दिवारत का शोगर शॉए कर देएसे क